Hello friends, welcome to our channel learn and grow. देखिए, आज हम करेंगे एनिमेशन एक क्लॉक डिजाइन की। जैसे हम जानते हैं कि 1 मिनट में 60 सेकेंड्स होते हैं, तो देखिए कि हमने एक क्लॉक को डिजाइन करना है जिसमें सेकंड्स की सुई है वो मूव कर रही है। ये सेकंड्स की सुई है जो मूव कर रही है, ये मिनट्स की सुई नीडल को रिप्रेजेंट कर रही है और ये आवर्स की नीडल को रिप्रेजेंट कर रही है। अब मैं चाहती हूँ कि ये जब भी मूव करके, देखिए एनिमेशन पेन में फिर से जाए, मैं चाहती हूँ कि जब भी ये जो नीडल है ये मूव करके 12 पे आए तो ये 1 मिनट के लिए आगे हो जाए, ये मैं चाहती हूँ। ठीक है, जैसे कि आप देख रहे हो कि जो सेकंड्स वाली नीडल है ये मूव करेगी, सुई है जो मूव करके जब भी 12 पे जाएगी ना तो ये 1 मिनट आगे बढ़ जाएगी, और यही हमने रिप्रेजेंट करना है आज के एनिमेशन में। देखिए जैसे ये 12 पे आ रही है और वैसे ही ये आगे बढ़ रही है, ये आई 12 पे एंड then इसमें डिफरेंस ये देखिए, और यही एनिमेशन हमें चाहिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसी एनिमेशन के, ये एनिमेशन देखेंगे हम। तो सबसे पहले हमने क्लॉक डिजाइन करना है। क्लॉक डिजाइन करने के लिए मुझे चाहिए एक सर्कल। मैंने एक सर्कल ड्रॉ किया यहाँ पे, आप इसमें कोई भी कलर दे सकते हो। सपोज मैंने ये दे दिया। इसकी ट्रांसपेरेंसी अगर देना चाहते हो तो फॉर्मेट शेप में जाके आप इसकी ट्रांसपेरेंसी प्रोवाइड कर सकते हो। जैसे कि मैं इस पे गई, इसमें मैंने ट्रांसपेरेंसी दे दी थोड़ी सी कि थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट हो। आप देखिए मैं इसमें इसको कॉपी पेस्ट कर लेती हूँ और इसके अंदर एक और सर्कल लगा देती हूँ और इसमें दे देती हूँ ब्लैक कलर। ठीक है, आप जैसे मर्जी जो भी कलर देना चाहें ना उतने कलर दे सकते हैं। जैसे कि इसमें मैंने रेड दिया हुआ है, आउटलाइन मैं इसकी रेड कर देती हूँ। ठीक है, तो आउटलाइन इसको थोड़ा बोल्ड कर देती हूँ, इसकी विड्थ को थोड़ा बढ़ा देती हूँ इस तरह से, और एक और सर्कल ले लेती हूँ और इसको भी थोड़ा सा छोटा करके इसके अंदर लगा देती हूँ और इसको कर देती हूँ क्विक स्टाइल में जाकर इस तरह से एक और सर्कल दे दिया। जैसे भी आप बनाना चाहते हो ना वैसे बना सकते हो। अब हमें देनी है नंबरिंग। ये नंबरिंग तो आप दे ही दोगे, ठीक है ना, ये तो आप दे ही, ये तो मैं पहले भी आपको करा चुकी हूँ। ये नंबरिंग मैं यहीं से कॉपी करके इसमें पेस्ट कर लेती हूँ, और अगर छोटी है तो मैं इसको ठीक कर दूंगी। यहाँ पे जाकर मैं इसको प्रॉपरली सेट करती हूँ, इसको यहीं से सिलेक्ट करके इसको सेट कर देते हैं। बात हमारे क्लॉक की डिज़ाइन की नहीं है, क्लॉक डिज़ाइन तो आप कैसा भी बना सकते हो, बात है इसके नीडल के मूवमेंट के एनिमेशंस की। तो हमारे पास ये नीडल्स हैं, ठीक है, मैंने यहाँ पे 3 नीडल्स ड्रॉ की हैं। ये देखिए, मैं आपको सेपरेट करके दिखा देती हूँ इन्हें, ये और ये। ठीक है, अब ये कैसे डिजाइन की है। और एक एरो लिया, मैं एक एरो ले लेती हूँ, इसमें एक डिजाइन कर लेती हूँ और इसको एडिट पॉइंट करके इसको थोड़ा थोड़ा सा सेट कर लेते हैं सेंटर में। इसको मैंने सेंटर में सेट कर लिया, तो मेरे पास ये एक नीडल आ गई। सपोज कि ये हमारे पास है सेकंड्स की नीडल, इसमें मैं इसको कलर दूंगी, ये वाला ये दे देती हूँ कलर, और ये मेरे पास आ गई है सेकंड्स की नीडल। और मैं चाहती हूँ कि ये रोटेट करे, सेंटर से रोटेट करे। तो रोटेट करने के लिए मैं दूंगी इसे एनिमेशन। पहले इसकी विड्थ को सेट कर लीजिए ज़रूर, क्योंकि ये प्रॉपरली दिखाई देनी चाहिए। ठीक है ना, जो काम आप कर रहे हो वो प्रॉपर होना चाहिए। तो चलिए इसको सेट करके इसको थोड़े से विड्थ इंक्रीज करते हैं ताकि ये थोड़ा सा दिखाई दे। तो ये देखिए, इसको थोड़ा छोटा कर दें, ज़्यादा बड़ी लग रही है ये 12 थोड़ा ऊपर कर देते हैं ताकि ये प्रॉपर हो, और इसको भी थोड़ा इस तरह से, और इस नीडल को थोड़ा सेंटर में। अब मैं चाहती हूँ कि ये मूव करें, जैसे कि ये मूव नहीं कर रही थी, जैसे कि देखिए ये मूव करे, इस तरह से मूव करे, अपने इस पॉइंट से मूव करे। तो ये अगर मैं इसको एनिमेशन में जाकर इसको मैं सिलेक्ट करूंगी और एनिमेशन में जाकर इसको दूंगी स्पिन, तो ये ऐसे मूव करेगी। यानी यहाँ इस पॉइंट से मूव करनी चाहिए, लेकिन ये मूव यहाँ से कर रही है। इस पॉइंट से मूव करवाने के लिए हमें एक पर्टिकुलर सर्कल या कोई भी शेप लेनी होगी, इसे ये ली है, और इसको करना होगा हमें ट्रांसपेरेंसी, इसकी ट्रांसपेरेंसी को 100% करना होगा। इसकी ट्रांसपेरेंसी को 100% करके मैंने इसके साथ इसको ग्रुप कर दिया। Ctrl+G दबाओगे तो ये ग्रुप हो जाएगा। इसकी ट्रांसपेरेंसी, जो आउटलाइन है, इसको मिटाने के लिए आप शेप आउटलाइन पर जाओगे और नो आउटलाइन, देखिए अब ये दिखाई नहीं देगी। अब इसको एनिमेशन देते हैं। एनिमेशन देंगे कि ये क्या, इसको मूवमेंट चाहिए, ये क्या करे, स्पिन करें इस तरह से, बिल्कुल प्रॉपर स्पिन कर रहे हैं। यही हमें स्पिनिंग चाहिए थी क्लॉक में, लेकिन हम चाहते हैं इसके एनिमेशन को हम डिलीट कर देते हैं, हमने इसकी एनिमेशन करनी है। मैं चाहती हूँ कि ये जो है ये 50, वैसे तो 1 मिनट में 59 यानी 60 सेकेंड्स होते हैं, लेकिन 60 सेकेंड्स बहुत टाइम लग जाएगा, इसलिए मैं इसकी टाइमिंग सेट कर देती हूँ कि ये जो है ये रोटेट करे, फुल स्पिन करे, और 90 डिग्री नहीं, हाफ स्पिन 180 डिग्री, और ऑटो रिवर्स नहीं हो। ये इस तरह से स्पिन करेगी, हाफ स्पिन कर रही है ये, ये करेगी फुल स्पिन। ओके, अब ये फुल स्पिन करेगी और रुक जाएगी। ठीक है, हमें इतनी स्पिन चाहिए। ड्यूरेशन हमें चाहिए कि ये, वैसे तो मैं इस पे ड्यूरेशन देना चाहती हूँ कि वो 60 सेकंड्स के लिए, यानी कि 59 सेकंड्स के लिए मूव करे, ये कि सेकंड्स की नीडल है, लेकिन थोड़ा टाइम लगेगा कि देखने में हमें थोड़ा टाइम लगता है। इसकी ड्यूरेशन मैं 30 की सेट कर देती हूँ कि ये 30 सेकंड तक घूम के इस पॉइंट पे आ जानी चाहिए। इसके मैंने 30 को सिलेक्ट कर लिया। नेक्स्टली है मैंने मिनट्स की, ये सेकंड्स की है, ये मिनट्स की, मैंने इसी को ही ले लिया है सेम ऐसे ही जैसे इसको बनाया था। यहाँ पे एक बॉक्स ले लिया था, इसको मैंने ट्रांसपेरेंट कर दिया है और वो दिखाई ना दे। अब इसकी एनिमेशन हमने प्रोवाइड करनी है। ऑब्वियसली इसको भी हम एनिमेट करेंगे इसी तरह से ही कि वो उसकी जो स्पिन है, यानी कि वो स्पिन करे इस तरह से, इस तरह से वो स्पिन करे। लेकिन ये देखिए कैसे स्पिन कर रही है, हमें इतना नहीं चाहिए, थोड़ा सा कम स्पिन करनी चाहिए ये, यानी कि ये थोड़ा बाहर जा रही है। इसकी जो ट्रांसपेरेंसी टूल है इसको थोड़ा फास्ट कर देते हैं हम, जो हमने इसका ट्रांसपेरेंट किया था। और अब देखते हैं इसकी स्पिनिंग को कि क्या ये प्रॉपर आ रही है। हाँ, ये हमने की थी, हाँ अब ये बिल्कुल प्रॉपर चल रही है। लेकिन मैं चाहती हूँ कि ये फुल स्पिन ना करे, ये तो सिर्फ और सिर्फ 6 डिग्री स्पिन करे, 6 डिग्री पे। तो इसको मैं डबल क्लिक करूंगी, इसमें मैं सेट करूंगी कि ये सिर्फ 6 डिग्री स्पिन करे, 6 डिग्री तक स्पिन करे। ठीक है, ये सिर्फ 6 डिग्री अब स्पिन करेगी और इसको मैं कर देती हूँ ओके। लेकिन देखिए अगर मैं दिखाऊं आपको तो ये स्पिन कर रही है, नहीं ये बात नहीं, क्योंकि मैं चाहती हूँ कि ये स्पिन करे, जब ये अपना पूरा एक सर्कल कंप्लीट करे तब ये वाली नीडल स्पिन करनी चाहिए। ठीक है, तो इसको हमने टाइमिंग दी थी 30 की। ठीक है, इसकी ड्यूरेशन 30 की थी। इसको हमें डिले देना है कि ये 30 के बाद ही स्टार्ट होगी, 30 के बाद ही ये स्टार्ट होगी। क्या देखें हमारी एनिमेशन प्रॉपर आई है, इसको हमें प्ले तो करके देखना पड़ेगा। ठीक है, अब जब तक ये नीडल, ये जो सेकंड्स वाली नीडल है जो ये मूव कर रही है, ये क्या है, मूव करके 12 पे आएगी। जब ये 12 पे आएगी तो ये 6 डिग्री मूव कर देनी चाहिए, यानी 6 डिग्री एंगल पे नीचे आ जानी चाहिए। अब देखिए इसके लिए हमें थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा, जब तक ये नीडल 12 पे आती है तो इतना तो हमें वेट करना पड़ेगा। जब ये 12 पे आई तो इसने रोटेट किया, इसमें कोई फर्क नहीं आ रहा है, इसमें कुछ यानी कि हमारे इसमें कुछ ना कुछ प्रॉब्लम आई है, हमारे एनिमेशन में कुछ गड़बड़ हुई है। ठीक है, तो ये अब हमें चेक करना पड़ेगा कि ये इसमें क्या मिस्टेक है, कि ये क्यों रोटेट नहीं किया। चलिए हम इसे सेलेक्ट करते हैं। इसकी ड्यूरेशन है 0.200 और इसकी डिले नहीं दी गई। देखिए ये जो है इसकी जो रोटेशन है ये तब होनी चाहिए जब ये अपनी एक रोटेशन कंप्लीट कर ले। तो इसकी जो डिले है वो हम दे देते हैं, इसको कर देते हैं स्टार्ट विद प्रीवियस और इसकी डिले दे देते हैं हम 30 की। ठीक है, इसकी 30 की डिले दे दी। और अब इसके अंदर भी चेकिंग कर लेते हैं, अंदर 6 डिग्री है, ओके, इसको ओके कर देते हैं और इसकी जो ड्यूरेशन है वो भी 0.05 कर देते हैं। तो अब देखें क्या ये वर्क कर रही है, क्योंकि हमें ये देखना पड़ेगा कि ये वर्क कर रही है या नहीं, जो हमने एनिमेशन दी है वो प्रॉपर है या नहीं। देखिए आपको अपनी एनिमेशन चेक करने के लिए कि वो प्रॉपर है या नहीं, तो वो देखना पड़ता है चला के कि क्या वो ठीक काम कर रही है, यानी जो मैं चाहती हूँ क्या ये वो मुझे प्रोवाइड करेगी जो मैंने इसमें एनिमेशन दी है। मैं चाहती हूँ कि ये 12 पे जाए और थोड़ा सा ये 1 मिनट के लिए आगे हो जाए। ये देखिए बिल्कुल यही एनिमेशन मैं चाहती थी। ठीक है, वो 12 पे आई और 1 मिनट के लिए आगे हो गई। इसकी मैं टाइमिंग सेट कर देती हूँ। टाइमिंग जो है वो एंड ऑफ the slide तक है, स्लाइड के एंड तक चलती रहेगी। नेक्स्ट है हमारी ऑर्स की नीडल। देखिए इसको रोटेशन की हमें जरूरत नहीं है क्योंकि हमने प्रॉपर वो नहीं बनानी। एक सर्कल लगा दीजिए और इसको कर दीजिए ब्रिंग टू फ्रंट। ठीक है, और इसको मैं कर देती हूँ डिलीट। और हमने बनाना है एक पेंडुलम। पेंडुलम के लिए अगेन मैं होम पे जाऊंगी और होम पे जाकर मैं सेलेक्ट करती हूँ एक रेक्टेंगल एंड इसमें लगाती हूँ एक सर्कल। आप कोई भी पेंडुलम लगा सकते हो। देती हूँ क्विक स्टाइल में जाकर इसे कोई भी कलर जो भी आप देना चाहते हो। इसको कर देती हूँ इसके साथ ग्रुप। ग्रुप करके मैं इसे एनिमेशन देती हूँ जो कि है मेरे पास स्पिन की, लेकिन ये क्या करना चाहिए, स्पिन करे। ये मैं चाहती हूँ कि ये सिर्फ 10 डिग्री स्पिन करे, 10 डिग्री स्पिन करे। ठीक है, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में स्पिन करें। और इसको करना है ऑटो रिवर्स। ऑटो रिवर्स इसका ओके कर देते हैं और इसका इफेक्ट देते हैं हम काउंटर क्लॉकवाइज और इसकी ड्यूरेशन को थोड़ा सा बढ़ा देते हैं और इसको कर देंगे यहाँ पे लगाकर send to back, send to, इसका प्ले करें, ये चाहिए ऊपर, अब इसे प्ले करते हैं, ये देखिए। और इसकी टाइमिंग भी एंड ऑफ the slide तक कर देते हैं, timing end of the slide and okay. ठीक है, अब प्ले करें, देखिए हमारा पेंडुलम मूव कर रहा है, हमारी वॉच चल रही है। तो इस तरह से हम एनिमेशन दे सकते हैं अपनी वीडियोस में एक वॉच क्लॉक बनाने के लिए कि आप अपने एक टाइमिंग क्लॉक किस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं एनिमेशन के थ्रू। Thank you.